नमस्कार बिहार तक में आपका स्वागत है और मैं हूँ सुचीत दो हजार पच्चीस के विधान सभा चुनाओं में सत्ताधारी दल के लिए तीन एस काफी माइने रगते हैं बहुत महत्पूर्ण है तीन एस वो तीन एस क्या है उसके वारे में हम बताएंगे आपको लेकिन जिस तरह का महौल बन रहा है इन तीन एस के खिलाफ राज्य में जन्ता के बीच उससे ये लगता है कि बर्तमान में जो सरकार है बिहार में उसकी दो हजार पच्चीस के बिधान सभा चुनाओं में सफलता संदिक्द है बसरते कि बिपच्च पूरी मजबूती के साथ बिकल्प के तोर पर लड़े तो ये तीन एस क्या है ये तीन एस हैं सर्वे यानि कि जमीन का सर्वे स्मार्ट मीटर बिजली का स्मार्ट मीटर और शराब बन दी तो तीन एस से शुरू होने वाले जो शब्द हैं वो तीनों भारी पर सकते हैं राज्य सरकार के लिए क्योंकि इन तीनों के विरोध में एक तीनों को लेकर विरोध की धूरी बन रही है स्मार्ट मीटर के बारे में तो लगातार हम बता ही रहें आपको और किस प्रकार से अंदोलन भी शुरू हो गया है उसको लेकर हल्ला बोल करके सिमानचल के छेतरों में स्मार्ट मीटर अच्छी चीज है और इसमें आप कितनी बिजली इस्तमाल करते हैं वह आपके हाथ में हैं लेकिन राजसरकार ने इसको लागू करते समय जनता का भरोसा नहीं जीता भरोसा कैसे नहीं जीता क्योंकि राजसरकार ने इसको अपने उपर प्रयोग नहीं किया जनता पर थोपने की जबरदस्ति जरूर की अगर अपने उपर प्रयोग होता तो सरकारी भावनों में कि विधायकों के आवास पर मंत्रियों के आवास पर अधिकारियों के आवास पर पहले स्मार्ट मीटर लगाया जाता और उसके बाद जनता को प्रेरित किया जाता कि आप भी स्मार्ट मीटर लगाएं लेकिन चुकी इस बिजली विभाग के क्रिया कलापों के बारे में मीडिया में उसके भरस्टाचार को लेकर इतनी बाते आ गई हैं कि जनता का आप स्मार्ट मीटर को लेकर थे उर्जा विभाग के प्रधान सची संजीं हंस के बारे में आपको पता ही होगा तो जनता के मंद में ये कहीं न कहीं ये है कि ये अपने फाइदे के लिए स्मार्ट मीटर लगाया जा रहा है और उससे जो है उनका बिजली का बिल ज्यादा आ रहा है हलाकि इस संबंद में अब राज सरकार जगी है तमाम जो जिले के अधिकारी वो उनको जिम्मेलारी दी गई है कि आप अपने अहां स्मार्ट मीटर लगवाएं लोगों को समझाएं उनको कन्विंस करें उनको विश्वास में लें लेकिन विश्वास वो उपर से ही आता है आ स्मार्ट मीन नहीं लगा है तो जनता कैसे विश्वास करें लिए तो यह बाते हैं आप स्मार्ट मीन शेयरी च्छित्र में तो काफी आगे बढ़ चुका है फिल्शतर-प्रतिशत फ्यीजिशत घरों में स्मार्ट मीटर लग गया लेकिन ग्रामीन छेत्रों में ये काफी कम है लगभग 21 फिजदी ही स्मार्ट मीटर लगा है तो निश्चित तोर पर सरकार को इस दिशा में लोगों को अपनी विश्वास मिलेना होगा दूसरा है जमीन का सर्वे जमीन का सर्वे आज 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 आप जहां भी चले जाएए आपको ज सारी भ्रांतियां हैं और बहुत सारे लोग परिसान भी है क्योंकि उनको दाखिल खारीज कराना हो या फिर कोई भी काव्यात लेना हो वह मिलने में काफी कठनाई हो रही है उसके लिए उनको पैसे देने पड़ रहे हैं बस चाचार का बोलवाला है और कई जो गड़े मु वस्चा हो रही है कहीं कुह सरकार के खिलाफ जा रही है यह वह में तो यह सरकार को फाइदा होने वाला cœur बहुत सारी बाते हैं जो मतलब पहले भी मैंने जिक्र किया था कि सरकार पूरी तैयारी के साथ नहीं आई है नब्बे वर्सों के बाद जमीन का सरवे हो रहा है विहार में लेकिन सरकार को जिस तैयारी के साथ आना चाहिए था जिस जोर सोर के साथ आना चाहिए तो जन्ता में असनतोस बढ़ रहा है अब एक साल है चुनाव में अब देखिए बहुत सारी बाते इसमें तरह-टरह के नेता तरह-टरह की बाते कर रहे हैं कंफ्यूजन और बढ़ता ही जा रहा है और तीसरा शराब बंदी है अलाइकि शराब शराब बंदी को यह सरकार एक बार देख चुकी है 2020 का शराब बंदी जेल चुका है और जिसीद तैसे करके एंडाय की सरकार बन गई प्र से महागण वंद्रन के सरकार में तब दिल हो गई तो शराब बंदी का आलम यह है कि जितनी जोर सोर से यह सुरू हू जिस तरह की विवस्था की गई है क्रोरों रूपे उसमें खर्च हो रहे हैं लेकिन कहीं से भी शराब बंदी नहीं है और लोग मजे में शराब पी रहे हैं तसकरी हो रही है एक अलग एकनौमी तयार हो रही है और उसके अलावा नशा करने वाले यूकों को मतलब जो नवयूक हैं वो एक अलग तरीके का नशा भी जिसको ड्रग्स करते हैं उसके चपेट में जा रहे हैं तो बहुत ज़्यादा इसका भी लाव नहीं मिला है शुरुवात में तो काफी कुछ सरकार की तरफ से प्रयास दिख रहा था लेकिन अभी तो पता ही नहीं चल पा रहा है कि विहार में शराबबंदी है नहीं है शराब बंदी कानून में कई एमेंडमेंट किये जा चुके हैं तो काफी लचर विवस्था है कहने का मत्तब यह है केके पाठक जब तक थे इसके प्रधान सचीव तब तक तो लग रहा था कि शराब बंदी कोई चीज है अभी तो कहीं से कोई आवाज सुनाई नहीं देती है कभी कभी पुलिस वाले या आपकारी वाले छापा मार के कुछ पकड़ लेते हैं दिखाने के लिए तो वो सामने आता करे तो शराब बंदी है लेकिन वैसे आपको कहीं से भी पता नहीं चलेगा कि बिहार में शराब बंदी है तो यह तीनों एस जो है सर्वे स्मार्ट मीटर और शराब बंदी यह विहार की जो एंडिये सरकार है उसके लिए एक बहुत बड़ा खत्रा है और अगर सरकार इसको तरीके से हैंडिल नहीं करती है तो चुनाव में इसका बहुत नुकसान हो सकता है हाला कि चुनाव में अभी एक साल की देरी है और विपक्ष को भी विकल्ब के तौर पर अपने आपको त्यार करना है प्रशांद की सोर भी है इस बार तो वह भी देखना है करने का मतलब यह है कि इस तीन एस यह तीन एस जो है वह एंडिये सरकार के लिए बहुत भारी है तो आज के लिए इतना ही तब तक के लिए नमस्कार कर दो कर दो कर दो कर दो दो कर दो वह जो भी है